Hello everyone, welcome to P Mathematics. इस वीडियो में हम गे 2016 से linear algebra के जो questions आएं हैं, उन में से कुछ questions को solve करेंगे. अगर आपको solution समझाएं, तो please like करें, share करें और channel को subscribe करें. देखिये first question, Let x, y, z be a basis of R3. Consider the following statements P and Q. Statement P, x plus y, y plus z, x minus z is a basis of R3. Statement Q, x plus y plus z, x plus 2y minus z, x minus 3z is a basis of R3. Then हमें ये बताना है, इन में से कौन-कौन से statement true है. Option first, both P and Q. Option second, only P. Option C, only Q. And option D, neither P nor Q. देखिये solution. देखिये, statement P में हमें एक set दिया हुआ है. x plus y, y plus z, x minus z. तो हमें ये बताना है, क्या ये basis होगा R3 के लिए. तो यहां से हम क्या करते हैं? इनको matrix की form में लिख लेते हैं. तो first में देखिये, x plus y. तो यहां पे z का coefficient 0 है. तो first row में लिखेंगे 1, 1, 0. x का coefficient 1, y का coefficient 1, and z का coefficient 0. इसी तरह से second, y plus z. तो यहां पे x का coefficient 0 है. तो second row में 0, 1, 1. थर्ड, x minus z. तो यहां पे x का coefficient 1, y का coefficient 0 है, and z का coefficient minus 1. अब देखिये, matrix के help से हम कैसे बताएंगे, कि basis होगा, या नहीं होगा R3 के लिए. तो हम क्या करते हैं, देखिये, इसको equivalent form में convert करते हैं. पहले 1 को pivot बनाते हैं, तो इसके नीचे वाले सारी entries को 0 कर देते हैं. तो यहां पे क्या आजाएगा 1, 1, 0, 1, 1, 0, minus 1, minus 1. यहां पे तो entry 0 है, तो यह वाली row तो as it is आ गई. And third row में यहां पे 1 को 0 बनाने के लिए क्या करेंगे? R3 row में से R1 row को minus कर देंगे. तो यहां पे आजाएगा 0, minus 1, minus 1. अब next, यहां पे 1 को पाइवोट बनाएंगे, तो minus 1 को 0 करना होगा. तो R3 में क्या करेंगे हम? R2 को add कर देंगे. तो यहां पे यह वाली entry हमारे पास 0 आ जाएगी. तो हमारे पास matrix convert हो जाएगी 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 0. अब देखे जब इसका determined find करेंगे, तो यह हमारे पास 0 आ जाएगा, क्योंकि 1 रो हमारे पास पूरी की पूरी 0 है. और अगर matrix का determinant 0 है, इसका मतब x plus y, y plus z and x minus z. यह कैसे होंगे? यह LD होंगे, और अगर यह LD होंगे, तो basis form नहीं करेंगे, तो हमारे पास p statement तो false हो गया, ठीक है, क्योंकि यह basis नहीं बनाएंगे आर्थरी के लिए. Similarly हम Q के लिए चेक कर लेते हैं, तो यहां से भी matrix बनाते हैं, तो यहां पे देखे, x plus y plus z, तो first row में value क्या जाएगी, 1, 1, 1, क्योंकि x का coefficient 1, y का 1, z का 1. Second row में क्या आएगा? 1, 2, minus 1. ठीक है, second row में आजाएगा 1, 2, minus 1. Third row में, यहां पे y का coefficient 0 है, x का 1, and z का minus 3. तो third row में आजाएगा, 1, 0, minus 3. इसको भी एकल अन्फोर में convert कर लेते हैं, तो पहले यहां पे 1 को pivot बनाएंगे, तो इस 1 के help से, यहां पे यह दोनों entries को 0 करना है, तो क्या करेंगे, R2 में से R1 को minus कर देंगे, ठीक है, R2 के जगे क्या replace कर देंगे, R2 minus R1, and R3 के जगे क्या replace कर देंगे, R3 minus R1, तो यहां पे यह दोनों entries 0 हो जाएगी, and matrix बन जाएगी, 1, 1, 1, 0, 1, minus 2, 0, minus 1, minus 4, फिर इसको क्या करेंगे, फिर से, यहां पे 1 को pivot बनाएंगे, तो इस minus 1 को 0 करना है, तो क्या करेंगे, R3 को replace कर देंगे, R3 minus R2, sorry, R3 plus R2, तो यहां पे matrix आजएगी, 1, 1, 1, 0, 1, minus 2, 0, 0, minus 6, अब देखिए, यहां पे हमारे पास तीनों pivot मिल रहे हैं, इसका मतब इसका determinant non-0 है, और अगर यह determinant non-0 है, इसका मतब यह तीनों कैसे हैं, LI है, और अगर यह LI है, तो basis form करेंगे, तो इसका मतब यह जो Q statement है, यह true है, अब options देखिए, option first में दियावा, बोथ P and Q are true, बट हमारे पास P false है, क्योंकि यहाँ पर X plus Y, Y plus Z and X minus Z, यह basis form नहीं कर रहे है, आर्थरी के लिए, तो option first incorrect हो गया, option second भी incorrect हो गया, क्योंकि इसमें दियावा P true है, इसका मतब P और Q दोनों true नहीं है, लेकिन Q हमारे पास true है, तो option D भी incorrect हो गया, next question देखिए, consider a real vector space V, is less than N and T square equal to lambda T, for some lambda belongs to R minus 0, then which of the following statement is true, option first, determinant of T equal to modulus of lambda to the power N, option second, there exist a non-trivial subspace V1 of V, such that Tx equal to 0, for all X belongs to V1, option third, T is invertible, and option fourth, lambda is the only eigenvalue of T, तो हमीं बताना इन में से कौंस option true है, देखिए solution, देखिए हमें क्या दियावर question में, T एक linear transformation है, V to V पर define है, and dimension of V equal to N, and dimension of T V less than N, and T square equal to lambda T, तो देखिए, यहां पर हमें क्या दियावर T square equal to lambda T, तो इसकी help से, annulating polynomial के आ जाएगा हमारे पास, X square equal to lambda X, और इससे लिख सकते है, X square minus lambda X equal to 0, इसको इधर ले जाएंगे, X square minus lambda X equal to 0, X को common लेके लिखेंगे तो, X into X minus lambda equal to 0, तो यहां से हमारे पास, X equal to 0, and X equal to lambda, यह हमारे पास eigenvalues आ गई, and हमें देखिए question में क्या दिया हुआ है, हमें दियावर lambda, non 0, ठीक है, तो हमारे पास दो eigenvalues आ गई, एक eigenvalue तो हमारे पास आ गई 0, and एक eigenvalue known 0, ठीक है, अब देखिए options को, option first में दियावर, determinant equal to lambda to the power n, लेकिन हमारे पास, determinant of T क्या आ जाएगा, 0 आ जाएगा, क्योंकि एक eigenvalue 0 है, then option first incorrect हो गया, third में दियावर T is invertible, लेकिन determinant of T equal to 0 है, तो इस वज़े से यह option भी incorrect हो गया, fourth में दियावर, lambda is the only eigenvalue of T, लेकिन हमारे पास तो, x equal to 0, and x equal to lambda, यह दो eigenvalue मिल रही है, next question देखिए, let m equal to, a, b, c, b, d, e, c, e, f, यह हमारे पास 3 croce C की matrix लिए, be a real matrix, with eigenvalues 1, 0, and 3, if the eigenvector corresponding to 1 and 0 are 1, 1, 1, इस तरह से हमारे पास, यह हमें दियावर 1 के corresponding eigenvector, and 0 के corresponding हमें दिया, 1, minus 1, 0, respectively, then the value of 3f is equal to, हमें यहाँ पर value किसकी बतानी है, 3f की value बतानी है, देखिए solution, देखिए मैं matrix M दिय हुए, a, b, c, b, d, e, c, e, f, and इसके eigenvalue हमें दिय हुए, 1, 0, and 3, ठीक है, and eigenvector of eigenvalue 1 equal to 1, 1, 1, and eigenvector of eigenvalue 0 equal to 1, minus 1, 0, यह हमें दिय हुए, इन दोनों eigenvalues के eigenvector, तो यहाँ पहले हम इस eigenvalue 0 के लिए लिए लिखके चलते हैं, तो क्या लिख सकते हैं, mx equal to lambda x, ठीक है, तो यहाँ से matrix M लिखेंगे, a, b, c, b, d, e, c, e, f, और x हमारे पास क्या है, eigenvector, corresponding to eigenvalue 0, वो क्या हमारे पास 1, minus 1, 0, lambda हमारे पास 0 है, तो इदर आजाएगा 0 multiplied by x, equal to 0, ठीक है, यहाँ से इसको solve करेंगे, matrix multiplication से, तो क्या आजाएगा, a minus b equal to 0, b minus d equal to 0, and c minus e equal to 0, तो इन तीनों equation से हमें क्या मिलेगा, a equal to b equal to d, and c equal to e, तो यह values हम matrix M में रखेंगे, तो हमें क्या मिल रहा है, a, b, और d, यह values equal है, तो जहाँ पर, यहाँ फिर c equal to e, कुछ भी रख सकते हैं, तो यहाँ पर हम c रख देंगे, जहाँ पर भी e है, तो matrix convert हो जाएगी, m equal to a, a, c, a, c, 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 f, ठीक है, क्योंकि यह square matrix है, 3 croce सी की, तो इसकी trace क्या हो जाएगी, diagonal के entries का sum, तो trace हाजेगी, a plus a plus f, इसका मतब 2a plus f, अब eigen value 1 के लिए, mx equal to lambda x, तो यहाँ पर matrix M रखेंगे, a, a, c, a, c, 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 f, और इसके लिए जो eigen vector दिया हुआ है, 1, 1, 1, and इसके equal में आ जाएगा, यहाँ पर 1, 1, 1, इसको आप correct कर लें न, यहाँ पर 0 नहीं है, क्योंकि यहाँ पर eigen value 1 के लिए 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 चल रहे, तो 1 को multiply करेंगे, eigen vector 1, 1, 1 से, तो यहाँ जाएगा 1, 1, 1, अब इससे matrix multiplication से solve करेंगे, and इसके equal रखेंगे, तो हमारे पास equation मन जाएगी, 2a plus c equal to 1, 2c plus f equal to 1, ठीक है, तो इन दोनों equation से हमारे पास क्या जाएगा, देखो 2a plus c equal to 1, and एक equation हमारे पास है, 2c plus f equal to 1, और trace अभी हमने find की थी, 2a plus f, और trace क्या होती है, sum of eigen values, और हमें eigen value क्या दिय हुई है, देखिए, eigen value हमें दिय हुई है, 1, 0, and 3, and trace क्या होती है, eigen values का sum, तो यहाँ से हमारे पास trace of m क्या जाएगी, 4 के equal आ जाएगी, और हमने अभी trace क्या find की थी, 2a plus f, तो यहाँ पर रखेंगे, 2a plus f equal to, sorry, 2a plus f equal to 4, 2a की value क्या है, equation first say, 1 minus c, तो यहाँ पर आजाएगा, 1 minus c plus f equal to 4, and यहाँ से इसको solve करेंगे, तो minus c plus f equal to 3, यहाँ फिर c minus f equal to minus 3, ठीक है, then c की value आगई, minus 3 plus f, और equation अमारे पास है, 2c plus f equal to 1, यहाँ पर c की value रखेंगे, minus 3 plus f, तो यह आजाएगा, 2 into minus 3 plus f, plus f equal to 1, then यह solve करेंगे क्या आजाएगा, minus 6 plus 2f plus f equal to 1, और यहाँ से 3f equal to 1 plus 6 equal to 7, तो 3f की value आगई 7, आजसर हमारे पास क्या आजाएगा, 3f equal to 7,